प्यारे बच्चों, हम रोमन संख्याओं के बारे में पढ़ेंगे आज। रोमन संख्याएँ रोमन सिविलाइजेशन द्वारा जो हमारे नंबर्स हैं उनको रिप्रेजेंट कर रिप्रेजेंट करने के लिए, उनको प्रदर्शित करने के लिए कुछ सिंबल्स यूज़ करते हैं। जो उन सिंबल्स को यूज़ करते हुए जो संख्या बनती है उसको हम रोमन संख्या कहते हैं। आपने घड़ी देखी होगी, उस घड़ी के अंदर एक से बारह तक के सभी न्यूमरल्स लिखे होते हैं, क्योंकि घड़ी में एक से बारह तक के अंक होते हैं। ये वन टू थ्री फोर इस तरह से रोमन के अंदर रिप्रेजेंटेशन इनका होता है। So mainly used for representation. Roman civilization द्वारा इनको बनाया गया। जो रोमन सभ्यता थी उनके द्वारा जो नंबर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए सिंबल्स यूज़ करे गए, ये मैथमेटिक्स कैलकुलेशन करने के लिए यूज़ में नहीं आते हैं। इनके द्वारा मैथ्स की कैलकुलेशन हम नहीं करते हैं, सिर्फ रिप्रेजेंट करने के लिए। सात बेसिक सिंबल होते हैं न्यूमरल्स रोमन के अंदर, वो इस प्रकार हैं। ये हमारा रोमन है। रोमन के अंदर वन को एक डंडे से लिखा जाता है या आई से लिखा जाता है, फाइव को वी से लिखा जाता है, टेन को एक्स से लिखा जाता है, फिफ्टी को एल से, हंड्रेड को सी से, सेंचुरी फाइव हंड्रेड को डी से और वन थाउजेंड को एम से लिखा जाता है। सो ये सात बेसिक सिंबल हैं जिनके द्वारा किसी भी रोमन नंबर्स को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एक इम्पोर्टेंट बात जो यहाँ समझने की है कि ज़ीरो के लिए, ज़ीरो के लिए रोमन में कोई भी रिप्रेजेंटेशन नहीं है, कोई सिंबल रोमन संख्या में ज़ीरो के लिए नहीं होता है। कुछ रूल्स हैं जिन्हें हम देख लें। अगर कोई सिंबल रिपीट होता है, किसी संख्या को लिखने में अगर कोई सिंबल रिपीट होता है, जैसे मान लीजिए यहाँ देखें आप एट, एट लिखने में वन का रिपीटेशन हो रहा है, सो रिपीटेशन का मतलब यहाँ पर एडिशन होता है। किसी भी सिंबल का रिप्रेजेंटेशन मीन्स एडिशन। जो भी सिंबल्स यूज़ हो रहे हैं वो सब, उन सबको हम ऐड ही करते हैं तो अपना नंबर आ जाता है। इसी तरह repetition of any symbol is of maximum three times. किसी भी सिंबल का रिप्रेजेंटेशन, रिपीटेशन तीन से ज़्यादा बार नहीं हो सकता है। जैसे एक का रिपीटेशन हो रहा है, यहाँ पर देखें एक बार, दो बार, तीन बार, उसके बाद देखें आप, उसके बाद रिप्रेजेंटेशन नहीं हो रहा है। उसके बाद हम बात करें फाइव का कभी भी रिपीटेशन नहीं होगा। फाइव का जो सिंबल है वी, उसका कभी भी रिपीटेशन नहीं होगा। अब हम लिख, अब हम जानते हैं कि संख्या कैसे लिखी जाती है। सो, अगर हम बात करें वन, सो रोमन में इसको क्या कैसे लिखा जाएगा? वन से लिखा जाएगा, एक डंडे से। अब ये डंडा आई भी लिख सकते हैं हम इसको बनाते समय, या सिंगल वन से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसी तरह नेक्स्ट अगर नंबर की बात करें हम two, so two means one plus one, ये हमारा टू हो गया। इसी तरह अगर हम बात करें थ्री की, सो थ्री कैसे लिखा जाएगा? वन वन वन। अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा कि रिपीटेशन कितनी बार हो सकता है, मैक्सिमम थ्री टाइम्स। सो ये तीन हो गया। अब हम बात करें किसकी, फोर की। सो फोर के लिए कोई सिंबल नहीं है, लेकिन अगर हमें पता है कि फाइव का जो सिंबल है वो होता है वी, और फोर जो है वो क्या है, फाइव माइनस वन। फोर क्या है, फाइव माइनस वन। सो जब भी कभी इस तरह की, इस तरह का नंबर आएगा, ज़्यादा या बड़ा कम का, सो कम हमेशा लेफ्ट साइड में करेंगे और अधिक हमेशा राइट साइड में करेंगे। सो फोर क्या हो जाएगा, फाइव, फाइव को लिखते हैं वी से, और उसमें वन कम, मतलब लेफ्ट साइड में जो सिंबल लिखा होगा उसको हम इस बड़े वाले न्यूमरल से सब्ट्रैक्ट करेंगे, स्मॉलर को ग्रेटर से सब्ट्रैक्ट करेंगे। सो ये फोर का रिप्रेजेंटेशन हो गया। इसी तरह अगर हम बात करें किसकी, सिक्स की, सो सिक्स क्या होगा, फाइव प्लस वन, तो फाइव क्या है, वी, और वन जोड़ेंगे तो सिक्स हो जाएगा। इसी तरह सेवन क्या होगा, फाइव प्लस टू। सो फाइव का हमारे पास सिंबल है, जिसका हम सिंबल है वहाँ उसको तोड़ना है, तो फाइव और टू की टू कैसे लिखते हैं, वन एंड वन, ये हो गया हमारा सेवन। इसी तरह एट, एट के लिए क्या हो जाएगा, five plus three, so five six seven eight. अब बात आती है नाइन की। सो नाइन कैसे लिखा जाएगा, सो नाइन लिखने के लिए हम पहले सबसे पहले टेन को लिखेंगे। तो टेन को क्या लिखते हैं हम, एक्स, और नाइन क्या होता है, ten minus one. So ten is x और माइनस करना है तो वन, सो कहाँ लिखा जाएगा, राइट साइड में। अगर हमें ऐड करना है, जैसे हमने लिखा eight, so five plus three, so addition हमेशा राइट साइड में लिखा जाएगा और सब्ट्रैक्शन हमेशा लेफ्ट साइड में लिखा जाएगा। इसी तरह इलेवन, इलेवन के लिए क्या लिखा जाएगा, इलेवन। इसी तरह ट्वेल्व क्या होगा, this is twelve, ten and two, दस ग्यारह बारह। तेरह की बात करेंगे तो ये हो जाएगा। चौदह अगर लिखना है तो टेन प्लस फोर, सो टेन के लिए एक्स और प्लस फोर, तो क्या हो जाएगा, एक्स वन फाइव, इस तरह। इसी तरह फिफ्टीन की अगर बात करें हम तो फिफ्टीन कैसे लिखा जाएगा, दस और पाँच पंद्रह। फिर सोलह क्या हो जाएगा, टेन और सिक्स। सो हमें क्या याद करना है, वन से टेन तक याद करना है। अगर हमें वन से टेन तक याद है तो हम सारे नंबर्स बना सकते हैं। अब अगर हमारी बात होती है क्या कहाँ पहुँचना है हमें, ट्वेंटी, कहाँ पर जाना है, let suppose I I write twenty. So twenty के लिए क्या होगा, twenty is ten plus ten, Ten plus ten. So इनको यूज़ करते हुए वन वी एंड एक्स को यूज़ करते हुए वन वी एंड एक्स को यूज़ करते हुए हम कहाँ तक के न्यूमरल लिख सकते हैं? थर्टी नाइन तक लिख सकते हैं। कहाँ तक लिख सकते हैं? थर्टी नाइन तक न्यूमरल्स रोमन के अंदर लिखे जा सकते हैं, क्योंकि जो फोर्टी आएगा, फोर्टी क्या है? फिफ्टी माइनस टेन, और फिफ्टी का सिंबल मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि फिफ्टी का सिंबल क्या होता है? एल। फिफ्टी का सिंबल क्या है? एल। सो क्या हो जाएगा? एल माइनस फिफ्टी क्या है? एल। और टेन माइनस करना है तो माइनस कहाँ लिखते हैं? ये, ये आपका किसका हो जाएगा? फोर्टी का सिंबल। फिर फोर्टी वन, चालीस और एक इकतालीस, चालीस दो बयालीस, चालीस तीन तैंतालीस, इसी तरह चलते जाएंगे। इसी तरह यहाँ से चलते चलते हो जाएगा। हम बात कर रहे थे किसकी? बीस की। सो बीस क्या हो जाएगा? Ten plus ten, ten is X and again ten is X, so X X is for twenty. Thirty के लिए क्या हो जाएगा? X X X, ten ten ten. अब बात करते हैं फोर्टी की, हमने बात कर ली। इसी तरह फिफ्टी, फिफ्टी को तो सीधा हम लिख सकते हैं क्या? एल। इसी तरह सिक्सटी, सिक्सटी क्या होगा? फिफ्टी प्लस टेन। सेवेंटी क्या होगा? फिफ्टी प्लस ट्वेंटी। इसी तरह हंड्रेड, हंड्रेड के लिए हमें पता है क्या होता है? सी। सो नाइन्टी के लिए क्या होगा? Hundred minus ten. So hundred is C, hundred is C and उसमें टेन माइनस करेंगे तो इस तरह से आपका ये सारे रोमन संख्याएं हम लिख सकते हैं। सारे नंबर्स हम कहाँ तक बढ़ सकते हैं? जब हमें सौ लिख दिया हमने, सौ को सी लिखेंगे, फिर एक सौ एक हमारा ऐसे कैसे चलेगा, हंड्रेड हम लिख देंगे सी और फिर वापस वन से हंड्रेड तक गिनती वैसी चलेगी। फिर टू हंड्रेड, टू हंड्रेड कैसे लिखा जाएगा? टू हंड्रेड लिखा जाएगा हंड्रेड प्लस हंड्रेड, सो ये टू हंड्रेड। थ्री हंड्रेड कैसे लिखा जाएगा? ये थ्री हंड्रेड। अब फिर बात आती है फाइव हंड्रेड, हमें पता है फाइव हंड्रेड को क्या लिखते हैं हम? This is five hundred, five hundred को लिखा जाता है डी। सो फोर हंड्रेड को कैसे लिखा जाएगा? फोर हंड्रेड को क्या लिखा जाएगा? फोर हंड्रेड को क्या लिखा जाएगा? Five hundred. So five hundred D होता है और डी में हंड्रेड कम कर देंगे। सो इस तरह से हम बढ़ते बढ़ते कितना भी बड़ा नंबर रोमन के अंदर लिख सकते हैं। I think मुझे अच्छा आपको लगा होगा, पसंद भी आया होगा। फिर भी अगर कुछ समझ में नहीं आए तो ज़रूर आप पूछें, कमेंट करें। कुछ न्यूमेरी-, न्यूमेरिकल्स भी हम करेंगे, देखें न्यूमेरिकल्स आगे। ओके।